हेलो एवरीबॉडी, सभी साथियों को राम राम, नमस्ते, हाय हेलो, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी ठीक ठाक होंगे, तंदुरुस्त होंगे और आप अपने परिवार के साथ सेफ होंगे। दोस्तों फाइनली मुझे आज लगा है कि जो हरियाणा के नौजवान साथी हैं वो कहीं ना कहीं सीख गए हैं। उन्हें दर्द होता है तो वे बोलना सीख गए हैं। यदि उनको दुख दर्द तकलीफ होती है तो वे अपने decision खुद ले सकते हैं कि कैसे उनको इन दुख दर्द तकलीफ को दूर करना है, इन समस्याओं को दूर करना है। दोस्तों अभी बहुत सारे लोग जैसे HSSC और HPSC के एग्ज़ाम दिए हैं और भर्तियों के एस्पिरेंट्स रहे हैं, उन्होंने बहुत लंबी तैयारी करी, उसके बाद एग्ज़ाम दिया। एग्ज़ाम में जैसा प्लान था, जैसा सोच थी, जिस तरीके से आपने तैयारी करी, जिस जो चीज़ें आपने पढ़ी, उससे बाहर ही कुछ आ गया। उसके बाद सरकार ने नॉर्मलाइजेशन करी, नॉर्मलाइजेशन करी नहीं करी, कैसे करी, कुकर करी, क्या तरीका अपनाया, मेरे कितने नंबर आए, दूसरे के कितने नंबर आए, कितने घटे, कितने बढ़े। जो लोग 60 नंबर लेके आए उसका सिलेक्शन नहीं हुआ, लेकिन जो 48 लेके आए उसका सिलेक्शन हो गया। देखिए नॉर्मलाइजेशन होगा तो ऐसा होगा ही, लेकिन सरकार ने नॉर्मलाइजेशन किया क्यों? यदि सरकार चाहती तो एक दिन में पूरा का पूरा सभी लोगों का एग्जाम ले सकती थी, लेकिन नहीं लिया। अनेक प्रकार की शिफ्ट कर दी, एक शिफ्ट के अंदर अनेक प्रकार के एग्जाम कर दिए, जिसकी वजह से नॉर्मलाइजेशन करना जरूरी हो गया। लेकिन किसी तरीके की पारदर्शिता नहीं है। जिसको उम्मीद थी कि मेरा रिजल्ट में नाम आएगा, उसका रिजल्ट में नाम नहीं आया, लेकिन जिसको उम्मीद ही नहीं थी उसका रिजल्ट में नाम आ गया। इससे बच्चों को तकलीफ होती है। या सिलेबस के मुद्दे को देख लो, या एग्जाम कैलेंडर के मुद्दे को देख लो, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं जो बार बार एस्पिरेंट्स को, जो भर्तियों के लिए नौजवान साथी हैं, वो फाइट कर रहे हैं इस लाइन में। तो अभी पुलिस का रिजल्ट आया था दो तीन दिन पहले, ग्यारह तारीख को, और वो भी भर्ती भी नॉर्मलाइजेशन का शिकार हुई। उसमें भी बहुत सारे लोगों को बहुत दुख दर्द तकलीफ से गुजरना पड़ा और बहुत बार टीचरों ने भी कोशिश करी, अनेक प्रकार के मुद्दे लेकर की बात करेंगे HSSC से या हरियाणा सरकार से अपनी रिक्वेस्ट करेंगे, लेकिन हम चाहते हैं बहुत तेज़ी से बदलाव हो, लेकिन बहुत तेज़ी से बदलाव होंगे नहीं। लेकिन जब तक धीरे धीरे बदलाव होंगे तब तक बहुत सारे लोग नौकरी की बाट देख के वो कुछ ना कुछ दिहाड़ी वैड़ी करने लग जाएंगे, वो किसी और काम में और लाइन में चले जाएंगे। इसलिए कुछ चीज़ें ज़रूरी है जो अभी बदलाव होने चाहिए उन चीज़ों में।
लेकिन भाई कोई टीचर कम्युनिटी है, वो किसी मुद्दे को ज़्यादा महत्व दे रही है, क्योंकि वो एक थिंकिंग लेवल स्टूडेंट से थोड़ा ऊपर अपने आप को रख के फिर उस चीज़ को करने की कोशिश करते हैं। इसलिए कहीं ना कहीं अब युवा को ही ज़रूरत थी कि खुद आगे आए, खुद decision ले। अब मुझे लगा कि खुद युवा decision ले सकते हैं और इन कामों में हर टीचर को उन चीज़ों को सपोर्ट भी करना चाहिए यदि स्टूडेंट सही तरीके से काम करते हैं तो। आज बच्चे HSSC ऑफिस गए थे, वहाँ पे इकट्ठे हुए बताए हैं कि 200-400 बच्चे वहाँ पे गए हुए थे। अपने नॉर्मलाइजेशन हुआ तो कैसे हुआ है, कितने नंबर कम हुए हैं, कितने बढ़े हैं, कितने घटे हैं, हमारे मार्क्स कितने आए हैं, ये सारी चीज़ें डिटेल रिजल्ट जल्दी से जल्दी निकलवाने के लिए अब बच्चे इसके लिए कोर्ट का भी सहारा ले रहे हैं। तो मुझे तो लगता है कि कोर्ट का सहारा लेना बहुत सही है। लीगली तरीके से काम करो ताकि लीगली सारी चीज़ें चले, जो फ्लो है वो एक अच्छे ढंग से आगे बढ़े और यदि सही है तो वो चीज़ें आपके पक्ष में आए, चाहे वो दस दिन में चाहे वो बीस दिन में। तो मुझे इस बात की खुशी है कि आज हरियाणा का युवा खुद बोलना सीख गया है, खुद लड़ना सीख गया है। जो बैठे घर पे बैठे हैं ना युवा, भाई कोई बात नहीं वो कर लेगा या वो टीचर कर लेगा या वो रामू कर लेगा, वो रामफल कर लेगा, तो एक आदमी से बदलाव नहीं होगे। सभी को मेहनत करनी पड़ेगी, सभी को रोड पे आना पड़ेगा या अपने हिसाब से भाई इन बच्चों का साथ देना पड़ेगा। और मुझे जो रास्ता सही लगता है वो लगता है कानूनी रूप से। लीगली आप सही जाओगे, लीगली पैटर्न को फॉलो करोगे तो भाई उसमें सभी टीचर भी खुल के आपका साथ देंगे। लेकिन भाई आंदोलन में आपको पता ही भाई, क्या पता किसी बच्चों को कोई चोट वोट लग जाए, भाई कोई कोई घटना घट जाए तो उसका जवाबदेही किसकी होगी। लेकिन यहाँ पे युवा बोलना सीख गया, बहुत अच्छी बात है। और जो इन भर्तियों से जुड़े हुए हैं, जो चाहते हैं कि भाई नॉर्मलाइजेशन कैसे हुआ है, किस तरीके से हुआ है, डिटेल रिजल्ट आना चाहिए, सिलेबस फिक्स होना चाहिए, एग्जाम कैलेंडर जारी होना चाहिए, यदि ये सारी चीज़ें चाहते हैं तो भाई आप इन बच्चों का साथ दे सकते हैं और जुड़ सकते हैं इनके साथ, ठीक है। तो मुझे आज अच्छा लगा भाई, आज बच्चे गए हुए हैं तो खुद अपने दम पे खुद decision लेना जान गए बच्चे, ठीक है। तो बस ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, लेकिन बहुत बड़ी है। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।